Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number 13। तो ध्यान दीजिएगा, what is that fraction which is when multiplied by itself gives 227.798649। कह रहा है कि वह कौन सा fraction है जो खुद में मल्टीप्लाई कर दें तो उसकी जो वैल्यू आ जाए वो इतना आ जाए। तो हम क्या करेंगे, सॉल्व करते हैं। यहाँ पर सपोज कर लेंगे पहले कि let that fraction be x, let that fraction be x, ठीक है। तो यदि वो x होगा तो यहाँ पर जो कंडीशन दिया हुआ है कि इसको खुद में मल्टीप्लाई करने पर इतना हो जाना चाहिए। It means x में यदि मल्टीप्लाई कर देंगे x में खुद से तो मिल जाना चाहिए 227.798649। ओके, तो यहां पर क्या हो जाएगा, x into x करने पर क्या हो जाएगा, x square हो जाएगा। तो x square equal to आ जाएगा 227.798649। इसका मतलब कि बोथ साइड्स में हमें लेना पड़ेगा Square root. तो it implies हमें निकालना पड़ेगा x equal to square root of 227.798649। ये कैसे हो पाएगा, जब बोथ साइड्स में Square root लेंगे तब होगा। ओके, अब इसका निकालना है Square root, तो इसको हम लगाएंगे obviously by long division method, क्योंकि वही एक तरीका है जो इतने बड़े क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ भी कर सकते हैं या फिर चलिए यहीं करते हैं, यहाँ करते हैं साइड में। तो यहाँ पर हम खींच लेते हैं एक बड़ा सा लाइन इसके लेफ्ट में यहाँ पर। तो ये नंबर हमारा है 227.798649। अब यहाँ पर डेसिमल के राइट साइड में जो नंबर्स दिए हुए हैं, डिजिट्स जो दिए हुए हैं, इनका पेयर बना लीजिए। तो यहाँ पर वो यहाँ बन गया, ये बन गया, ये बन गया। और डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो है नंबर्स जो दिए हुए हैं उसका बना लीजिए। तो वन और यहाँ नहीं बना, कोई बात नहीं है। टू में पहले ले जाएंगे यहाँ पर, तो वन से जाएगा बिल्कुल। वन का स्क्वायर जो होता है वो वन होता है, जो कि टू से लेस होता है। तो वन वन जा वन, यहाँ पे वन रखेंगे और ये भी वन आ जाएगा यहाँ पर आंसर में। फिर माइनस करेंगे मिलेगा आपको वन और ये ट्वेंटी सेवन उतार लेंगे नेक्स्ट पेयर, और यहाँ पर हो जाएगा टू। अब टू सिक्स या ट्वेल्व हो जाता है, लेकिन सिक्स नहीं जा पाएगा, फाइव से जाएगा।
तो यहाँ पर फाइव से ले जाएंगे तो क्या मिलेगा, फाइव हज़ार ट्वेंटी फाइव का फाइव, टू का रिवर फाइव टेन एंड टू ट्वेल्व इतना हो जाएगा। फिर सेवन यहाँ पर ले लेंगे टू, यहाँ पर माइनस हो जाएगा। फिर देखिए डेसिमल के बाद वाला यहाँ पर पीरियड जो है यहाँ पर लाएंगे आप, इसका मतलब कि डेसिमल यहाँ पर लगाना पड़ेगा। मतलब दूसरे पर क्या गया था, फाइव गया था तो फाइव पॉइंट, अब डेसिमल लगा दिया हमने यहाँ पर भी। अब सेवन सेवन नाइन जो है उतार सकते हैं। अब यहाँ पर ऐड कर दीजिए, ये मिल जाएगा आपको थर्टी, ठीक है। अब थर्टी के आगे कितने से ले जाएंगे, तो थ्री नाइन जो होता है ट्वेंटी सेवन, तो नाइन से चला जाना चाहिए, ओके। तो थ्री नाइन जा, सॉरी नाइन से जाएगा तो नाइन नाइन एट्टी वन हो जाएगा, मतलब ज़्यादा आ जाएगा डेफिनेटली, तो नाइन से नहीं जा पाएगा, मीन्स ये एक्चुअली वन से चला जाएगा। अच्छा वन से ले जाएंगे तो वन से भी ज़्यादा हो जा रहा है, देखिए वन से रखने पर भी थ्री हंड्रेड वन आ जाएगा ये, और ये टू हंड्रेड सेवेंटी नाइन ही है। इसका मतलब कि हमें नेक्स्ट पेयर उतारना पड़ेगा, दैट इज जीरो बढ़ाना पड़ेगा यहाँ पर, और जीरो यहाँ भी बढ़ाना पड़ेगा, उसके बाद से नेक्स्ट पेयर हम उतार सकते हैं। तो एट्टी सिक्स यहाँ पर फिर उतारना पड़ेगा हमें। अब इतना में ले जाएंगे तो कितने से जाएगा, अब यहाँ पर चेक करेंगे थ्री से तो नाइन से थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन, मतलब नाइन से चला जाना चाहिए बिल्कुल डेफिनेटली, नाइन से ले जाते हैं तो ये हो जाएगा नाइन हंड्रेड एटी वन का one, eight carry over and nine zero जो जीरो तो एटी रहेगा यहाँ पर, और नाइन जीरो जो जीरो हो जाएगा नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन, ठीक है, डेफिनेटली सही जा रहा है बिल्कुल। सिक्स में से वन जाएगा आपको मिल जाएगा फाइव, और एट में से जीरो जाएगा जीरो हो जाएगा, एट में से एट जीरो हो जाएगा, नाइन में से नाइन, नाइन में से जीरो जाएगा नाइन ही रहेगा। यहाँ देखिए सेवन में से सेवन जाएगा जीरो हो जाएगा, यहाँ पर जीरो हो जाएगा, नाइन हंड्रेड फाइव हो गया। और ये फोर्टी नाइन जो है यहाँ पर हम उतार लेंगे फोर्टी नाइन। अब यहाँ ऐड कर लीजिए, नाइन नाइन कितना हो जाएगा एटीन का एट, वन कैरी ओवर, और ये हो जाएगा एटीन वन, और ये जीरो हो गया और ये थ्री हो गया, मतलब थ्री थाउजेंड एटीन। अब यहाँ पर हम थ्री से ले जाते हैं नाइन में, तो थ्री बार में चला जाएगा, तो डेफिनेटली थ्री से कट जाना चाहिए, तो थ्री से ले जाते हैं, तो ये थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, थ्री एट जा थ्री एट जा ट्वेंटी फोर का four, two carry over and three one जा three and two five and three zero zero हो गया, और थ्री थ्री जा नाइन, ये हो जाएगा कैंसिल आउट। मतलब कि हमारा मिल गया क्या, फिफ्टीन पॉइंट जीरो, यहाँ पर गया था नाइन से, उसके बाद गया था थ्री से, मतलब मिल जाएगा fifteen point zero nine three. मतलब स्क्वायर रूट आ गया इसका, इस नंबर का स्क्वायर रूट आ गया इतना fifteen point zero nine three, means इसका स्क्वायर रूट आ गया यहाँ पर, तो लिख लेंगे यहाँ पर कि सो fifteen point zero nine three. तो यहाँ पर हमारा आंसर आ गया एक्स इक्वल इतना, तो hence, hence that number is, that number is fifteen point zero nine three and this is your answer. इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching, bye.